Hello class 11 students, welcome to Sarvam Studies. इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि Class 11 Biology का Chapter 4 Animal Kingdom के कौन-कौन से मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स और क्वेश्चंस हैं जिन्हें आपको अपने एग्जाम के लिए रेडी कर लेना है। सारा कुछ मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। फटाफट से आप अपनी बुक और एक पेन निकाल लीजिए और मार्क करते जाइए। आगे चलने से पहले आपको बता दूं कि चैप्टर 1, चैप्टर 2 और चैप्टर 3 के मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स और क्वेश्चंस की वीडियो भी मैं ऑलरेडी पोस्ट कर चुका हूं। उन वीडियोस की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में ऑलरेडी मेंशन्ड है। अगर आपने अभी तक वो वीडियोस नहीं देखी हैं और आपको अभी तक उनके इंपॉर्टेंट टॉपिक्स और क्वेश्चंस के बारे में पता नहीं है तो आप उन वीडियोस को ज़रूर देखिए। आई बेट ये वीडियोस आपकी बहुत हेल्प करेंगी। वापस से अपने टॉपिक पर आते हैं। मैं जितने टॉपिक्स और क्वेश्चंस बता रहा हूं बस आप उतने को ही पढ़ लीजिए, इसी से आपके एक्सेलेंट मार्क्स आ जाएंगे। गाइस, अगर वीडियो यूज़फुल लगे तो लाइक और शेयर कर देना और चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना ताकि नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। जो कुछ मैं आपको बता रहा हूं बस वही आपको पढ़ना है। यहाँ पर जो सबसे पहला टॉपिक बनता है वो है लेवल्स ऑफ ऑर्गेनाइजेशन। इसमें आपको टाइप्स ऑफ सर्कुलेटरी सिस्टम पढ़ना है। सर्कुलेटरी सिस्टम कितने तरह के होते हैं, ओपन टाइप और क्लोज टाइप सर्कुलेटरी सिस्टम में क्या डिफरेंस होता है, ये आपको थोड़ा सा पढ़ लेना है। अगला टॉपिक आपको रेडी करना है सिमेट्री। इसमें आपको एसिमेट्रिकल, रेडियल सिमेट्री और बाइलैटरल सिमेट्री तीनों को कर लेना है क्योंकि इससे क्वेश्चन डेफिनेटली आएगा। डिप्लोब्लास्टिक और ट्रिप्लोब्लास्टिक में क्या डिफरेंस है, एक मेजर क्वेश्चन है, शॉर्ट आंसर में पूछा जा सकता है, तो आपको इसको कर लेना है। साथ में आपको सीलोम से रिलेटेड क्वेश्चन कर लेना है। इस पर भी ध्यान रखना है कि स्यूडोसिलोमेट किस फाइलम के मेंबर होते हैं और इसका एग्जाम्पल भी याद कर लेना है, यानी इस पर्टिकुलर टॉपिक को आपको पढ़ लेना है। नेक्स्ट टॉपिक आपको सिगमेंटेशन पढ़ लेना है। बेसिकली आपको पढ़ना है कि सिगमेंटेशन किसे कहते हैं और साथ में ये भी कर लेना है कि नोटोकॉर्ड किसे कहते हैं, ये आपको एक बार पढ़ लेना है। आगे चलते हैं। ये टेबल 4.4 आपको कर लेना है। ये टेबल बहुत इंपॉर्टेंट है। ये टेबल आपको पढ़ना पड़ेगा और आपके सारे के सारे कंसेप्ट क्लियर हो जाएंगे। किस फाइलम में कौन से कैरेक्टर्स पाए जाते हैं वो आपको कर लेना है। नेक्स्ट आपको फाइलम एनालिडा पढ़ना है। इसमें आपको करना ये है कि मेटामियर्स किस फाइलम में पाए जाते हैं और ये भी कि पैरापोडिया की सिचुएशन किस में पाई जाती है। साथ में आपको ये भी करना है कि नेफ्रीडिया का फंक्शन क्या है। ये सारे क्वेश्चंस पक्का बनते हैं, इसलिए इनको आपको ज़रूर करना है। मूव ऑन करते हैं। आपको आर्थ्रोपोडा में मैल्फीजन ट्यूबूल से आपको क्वेश्चन बनता है कि मैल्फीजन ट्यूबूल का फंक्शन क्या है और ये किस फाइलम में पाया जाता है।
इसके अलावा इसमें आपको कुछ भी लर्न करने की ज़रूरत नहीं है। फाइलम एकिनोडर्मेटा में एक special characteristic water vascular system है, जो कि एग्जाम में कई बार पूछा गया है। इसे आपको कवर कर लेना है। फाइलम कोडाटा से क्वेश्चन बनता है कि कोडाटा में कौन से चार फीचर्स पाए जाते हैं। अगर आपको इन फीचर्स को याद नहीं करना है तो आप इस डायग्राम को ध्यान से याद कर लीजिए। इसमें चार चीज़ें दे रखी हैं, ये कोडाटा की कैरेक्टरिस्टिक्स ही हैं। इससे आपको फिगर भी याद हो जाएगी और चारों कैरेक्टरिस्टिक्स भी आप लर्न कर लेंगे। कोडाटा और नॉन कोडाटा में कंपैरिजन ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, फिर भी एक बार देख लेना, इसके आने के चांस हैं। अब हम लोग साइक्लोस्टोमेटा पर आ गए हैं, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। साइक्लोस्टोमेटा, कॉन्ड्रीचाइट्स एंड ओस्टियोचाइट्स से क्वेश्चन पक्का बनेगा और वो भी लॉन्ग आंसर में बनेगा। इन तीनों में से किसी भी दो के बीच में मेजर डिफरेंस पूछे जा सकते हैं। कम से कम पांच यूनिक डिफरेंस आपको लर्न कर लेना है। तो आपको ये तीनों क्लास को ज़रूर कर लेना है। इन तीनों के एटलीस्ट दो दो या तीन तीन एग्जाम्पल भी ज़रूर लर्न करना है। लास्ट में ये टेबल पढ़ लेना, हो सकता है कुछ पूछ लिया जाए इस टेबल से। अब ज़रा क्वेश्चन भी देख लेते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपको ज़रूर कर लेना है। क्वेश्चन नंबर एट आपका बहुत इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर नाइन कर लेना है, बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। साथ ही क्वेश्चन नंबर थर्टीन कर लेना है और फिर क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, ये क्वेश्चन शॉर्ट आंसर के लिए इंपॉर्टेंट है। तो स्टूडेंट्स, ये थे Chapter 4 के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स एंड क्वेश्चंस। अगर वीडियो यूजफुल लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर लो। Thank you for watching this video. Take care and goodbye.